Hello friends, welcome to study bus, आज की इस वीडियो में आपको एक different program के वारे में बताने वाला हूँ जो है Vedika Scholars Program for Women, ये एक तरह से एक alternative to MBA है, only for women college है and the best part about this college is कि आपको apply करने के लिए कोई भी application fees नहीं देने तो भाई तब तक आपको कोई भी fee pay नहीं करना है and इस पूरे की पूरे college का जो average fee status है that is 9.07 lakh तो इस वीडियो में मैं आपको एक detailed analysis इस program के बारे में बताने वाला हूँ कुछ pros है, कुछ cons है वो सारे मैं आपके साथ discuss करूँगा and इसके साथ ही आपको एक बात बताते ले पाओगे, so my name is Saurabh Kothari, let's start तो सबसे पहले भी चैनलों को subscribe कर लेना and bell icon को press कर देना ताकि यसी जितनी भी important videos है उसके notifications आपको मिलते ने, इसके साथ Instagram पे वारा channel is study was education इसको follow कर लेना है daily basis पे quant, short cut, vocabulary words, current affairs आपको मिलते रहते हैं अगर आप एक serious cat और MBA experiment है, तो हमारा pen drive course latest आ चुका है जिसमें आपको सारे के सारे video lectures मिलते हैं, बिल्कुल basic से लेके advance सक, 24-7 आपके साथ doubt forum रहते हैं आपको e-books मिलते हैं, जिसमें से आप practice कर सकते हो, जितनी भी आपके major MBA exam से उनकी test series आपको provide होती है and detail analysis एक-एक test का आपको करवाया जाता है, साथ में आपके साथ एक study planner होता है जिसे आप अपने पूरी की पूरी पढ़ाई को structure कर सकते हो, मतलब इस pen drive course के बाद अलग से नहीं आपको कोई coaching चाहिए, नहीं कोई test series चाहिए, नहीं कोई book चाहिए full flooded आपकी preparation यहाँ पे हो जाती है, तो आप quant, verbal, LIDA, GK का course ले सकते हो otherwise आप combo pack बाय कर सकते हो, उसमें आपको gdpivat साथ में मिल जाता है तो इस website पे जाके आप course को purchase कर सकते हो, within 4-5 days आपके घर पे आपकी pen drive kit आ जाती है अगर आपको number of mocks देखने हैं तो यहाँ पे available है, 25 cat, 12 snap, 5 zat, IFT, NMAT, Tisnet, SRCC तो सारे mocks आपके सामने है, सारी के सारी e-books आपको मिलती है and topic wise आपको basic moderate advance की test भी मिल जाते हैं जिससे आप अपनी performance को analyze कर सकते हो जो goals of the day आप generate कर सकते हो, इस course के बारे में और कुछ जानना है तो इस number पे whatsapp कर देना, 99589-3705, आपके सारी के सारी details and demo lectures share कर दिये जाएंगे तो अब हम बात करते हैं कि वेदिका scholars program actually में है क्या तो भाई इन्होंने बताया है कि this is a unique alternative to traditional MBA program यह जो course only for women है, जो women भाई long run में एक leadership role में जाना चाहती है अपना professional development करना चाहती है, उनके लिए एक course है यह 18 month का full time course है, भाई जनरली आपने देखा होगा 1 year MBA होता है, जो 12 months का होता है और जो आपका 2 years के MBA होता है, वो 24 months का होता है, तो इन दोनों के बीच में कहीं पे 18 months का एक course है, जिसमें आपको सारी की सारी skills develop कराए जाती है classroom learning होती है, hands-on experience होता है, mentoring होती है उसके लिए आप top professional के अंडर काम करते हो और इस course के बाद, आपको एक certificate मिलता है, तो आप बोल सकते हो यह एक तरह का disadvantage है, वो क्या है, इन्होंने पने वेबसाइट पर mention भी किया हुआ है वेधिका, it's a certificate program for women and does not fall under the purview of AICTE तो यह AICTE approved नहीं है, मतलब आपको जब यह course complete करोगा आपको MBA की degree नहीं मिलेगी, आपको कोई diploma नहीं मिलेगा, PGDM का यह अपने एक certificate देंगा, वो certificate कौन सा होगा, post graduation certificate in management practice and leadership ठीक है, अब इस course की details को समझते हैं, क्या क्या चीज़े हैं, तो इनके जितने भी tie-ups हैं वो इनके खुद के tie-ups है, corporate के साथ, इनके connections है, जिसकी वज़े से यह students की placement करा पाते हैं तो इस course को all detail में थोड़ा सा देखते हैं, यह जैसे कि मैंने आपको बताया, 18 month का program रहने वाला है इसमें आप MBA के जो subjects होते हैं, उसके साथ साथ, आप भी liberal arts को भी समझते हो आज के इट में अगर आप देखोगे न, top corporate में क्या हो रहा है, liberal arts का element भी add-on हो रहा है जिससे जो decision making को better हो रही है, तो इनोंने इन सारे subjects को add-on करके एक different type का course बनाया है, ताकि long run में आप एक business leader बन पाओ and workforce में अपनी जो command है, अपनी जो specialty है, उसको use करके आप भी corporate में successful हो पाओ, तो program है, post graduation program in management practice and leadership, 18 months का आपका ये रहेगा, around 11.5 lakh कि इसकी fees रहती है और ये full time course है, मतला आप आप campus बर जाके अपनी पढ़ाई करते हो, proper course है but AICT अंडर ये course नहीं आता है, ठीक है, अब अगर आप course का structure देखोगे तो इन्होंने क्या-क्या चीज़े करी है, management practice जो आपके MBA के subject होते हैं आपको कराएंगे ही, साथ में आपको liberal arts के subject होते हैं, sociology और जो भी आपके decision making में helpful लेते हैं वो सारे topics आपको कराया जाते है, communication जिसका role बहुत ज़ादा important है, जब भी आप corporate में enter करते हो अपने corporate graph को आप increase करना चाहते हैं, तो जितना अच्छा आप communicate कर पाओगे, जितने better तरीके से आप networking कर पाओगे वो सारी चीज़े आपको यहां सिखाए जाती है, and personal growth आपको कैसे करनी है, आपकी जो personal aspiration है उनको कैसे align करना है, अपने professional goals के साथ, इन सब चीज़ों को cover तो एक तरह से collaborative and conscious professional आप बन पाते हो इस course के बाद और यहां पर अगर आप और detail में देखोगे, कौन-कौन से subject पढ़ोगे, तो सबसे पहले जैसे मैंने बताया, management practice यहां पर आपके वही साली subject रहते है, marketing, strategy, operations, organization, behavior, accounting, finance, business planning, business ethic, problem solving, decision making यह सारे subject वही हैं जो आप जनरली देखते हो, MBA का course curriculum होता है, जो अलग चीज़े हैं वो आपकी यहां से आती है, जो आपका thinking and communicating for impact यहां पर भी आपको जो subject वह है, public speaking, then आपका verbal communication, organization writing, language fundamentals, communication को और बेटर कैसे करना है, critical thinking process कैसे develop करना है, listening, ability, public speaking, यह सारी skills आप यहां सीखते हो फिर आप liberal arts के कुछ subject पढ़ते हो, जिसमें आपकी जो learning रहती है, वो रहती है, sociology की, history की, geopolitics, business psychology, women studies, international relations, public policy, तो यह subject जब आपने पढ़े होते हैं तो आप out of the box thinking अपनी develop कर पाते हो, different different problems के, different perspective से क्या solution होने चीए, वो आपकी यहां पर value addition होता है, उसके बाद, personal growth के जो आप लीड करना है, खुद को कैसे लीड करना है, leadership skills कैसे develop करनी है, जो आपको एक successful woman professional बनाने में help कर सकता है, वो सारी चीज़े आप यहां पे सीखोगे, आप question नहीं निकल के आता है कि admission process क्या है, तो नीचे description में, मैंने आपको website का link दे दिया है, वहां पे option है, admission, वहां पे आप जाओगे, तो वहां पे आपके सामने एक form आएगा, उस form में आपको सारी की सारी details fill करनी होंगी, उसमें आपके क्या क्या personal achievements है, professional details क्या क्या है, वो सब आप mention करोगे, उसके बाद जो आप क्या थोड़ा बहुत questions होंगे, उनको आप fill करोगे, उनको आप submit करोगे, उसके अगर आपने पूरा form अच्छे से fill किया है, उसके बाद जो panelists है, वो आपकी profile को analyze करेंगे, उसके बाद वो आपको interview के लिए call कर सकते हैं, और ये कोई भी fees नहीं है, there is no application fee, आपको सिरफ login करना है, पूरा का पूरा form fill कर देना है, उसके बाद shortlisted candidate को inform कर दिया जाएगा, and then आ scholarship है, जो सारी students को मिलती है, तो आपके लिए effectively जो cost रहेगा, वो रहेगा 11.75 lakh रुपीज, जिसमें आपका tuition fee है 6.75, बाकि आपका accommodation, food and transport है 5 lakh, तो total आपका 11.75 के आसपास fee structure है, the good part about that is, कि यहाँ पे scholarship भी आपको मिलती है, और scholarship आपकी need के basis भी मिलती है, और merit के basis भी मिलती है, और यहाँ पे आपका full tuition fee भी cover हो सकता है, या फिर आपको कुछ level पे यहाँ पे support provide किया जा सकता है, तो यहाँ पे सारी की सारी details आपके सापने mentioned है, और आपको अगर यहाँ पे apply करना है scholarship के लिए, तो आपको अपनी सारी details mention करनी पर उसके बाद जो panelists हैं, वो decide करते हैं कि कि क student को यहाँ पे scholarship मिलनी चाहिए, और कितनी मिलनी चाहिए, ठीक है, तो इसका पूरा process website पे mentioned है, एक भी आप वहाँ पे go through कर सकते हो, अब बात करते है important perspective की placement की, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यह college, यह course AICT approved नहीं है, लेकिन क्योंकि college की जो alums हैं, college की seniors हैं, जो college का खुद connections बना रखे हैं, जिसकी वज़े से, जो top recruiter से वो यहाँ से hiring करते हैं, आप देख सकते हो, Nestle, KPMG, EY, उसके बाद Aditya Birla Capital, OYO, Axis Bank, then different different नई companies यहाँ पे आती रहती हैं, तो recent जो batch है, उसको average package है, वो 9.07 lakh रहा है, last year 10 plus था, लेकिन इस साल क्योंकि COVID की situation थी, उसके बाद इन 16.5 lakh और एक fresher का है, CTC के आरा, वो रहा 14.08, तो इस तरह सिन कर रहा है, और 96% जो बच्चे हैं, वो place हो चुके, 31st January 2022 तक का यह data है, जो मैंने आपके साथ share यहाँ पे किया है, और companies आपके सामने दिखा दी हैं, यह सारी companies यहाँ से regularly higher करती रहती हैं, आप question यह निकल के आता इनके batch profile के जितने भी students हैं, उन सब का data देरका, वहाँ पे देखोगे Life at Vedika में, Class of 2021, 2019, 2018, जो current students है, उनका पूरगबरा data है, इसके साथ ही, जो college के alums है, उनका पूरगबरा network है, तो अगर आप LinkedIn पे active हो, तो मैं आपको recommend करूँगा कि इन students से connect करो, जो current students है, उनसे भी connect करो, और उनसे पूरगबरे course का feedback लो है, किस तरह का course है, उनका क्या experience रहा, क्या learning रही, उनको corporate में कितनी help मिल पा रही है, किस तरह का learning process है, teaching pedagogy क्या है, तो सारी चीज़ आपको समझने पड़ेगी, तो आप भाई 4-5 लोगों से यहाँ पे connect कर सकते हो, उसके बाद आप यहाँ पे apply कर सकते हो, second चीज़ है, कि अगर आपका plan MBA करने का, आपको MBA की degree चीज़ या PGDM की diploma चीज़ तो वो चीज़े आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी, क्योंकि यह AICT approved नहीं है course, तो आपको यह खुद अपने level पे decision लेना है, कि मैं इस course को करना चाहता हो, कि नहीं करना चाहत हो, however, काफी सारे ऐसे लोग है, जो यह चाहते हैं कि भई, मुझे कुछ different सीखना है, मुझे liberal arts सीखना है, मेरा sociology में interest है, मेरा public speaking, consumer behavior या जितने भी subjects आपको मैंने बताए, तो अगर आपका interest area वहाँ पे लाई करता है, कि मुझे एक different course में सीखना है, और मेरा जो ambition है, मेरा जो network खुत के हैं, सारे connection खुत के हैं, उसके बाद भी अगरे 9.07 lakh का placement लगा पा रहे हैं, तो it is not that bad, यहाँ पे बहुए decent placement है, अगर आपको scholarship मिल जाती है, तो उसके बाद आप इस course के बारे में सो सकते हैं, fourth important point, मैं आपको recommend करूँगा भई, जब कोई application fees है ही नहीं, तो आपका clarity मिल जाएगी, कोर्स का क्या feedback, आप senior से भी connect कर लोगे, आप महां के current student से connect कर लोगे, आप panelist से अपने question पूर सकते हो, interview process के time, तो उस time आप अपने confusion को और ज़्यादर clear कर सकते हो, तो यह सारी की सारी details मैं आपको बता दी है, कोशिच मैं यह करी कि पूरा एक neutral perspective आपको दे कोर्स एक नया कोर्स, एक different type का कोर्स है, alternative to MBA कोर्स बोला जा रहा है, तो इस कोर्स के बारे में अगर आपको और research करने है, नीचे website का लिंक है, आराम से वहापे पढ़ो, थोड़ा सा समझो, अगर आपको ठीक लगे तो आप apply कर सकते हो, नहीं ठीक लगे तो जो आपके entrance exam आ प्रोलो कर लो या फिर किसी कोर्स को purchase करना चाहते हो, तो हमारी website या WhatsApp नंबर पर contact कर सकते हो, so all the very best, thank you so much and take care.